पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है और इसकी वजह है पहाड़ी इलाकों में हो रही बर्फबारी। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अभी आने वाले समय में और ज्यादा ठंड पड़ने की संभावना है। ऐसे में जो लोग घरों से निकल रहे हैं वो गर्म कपड़े जरूर पहने और जरूरत हो तभी घर से बाहर निकलें, नहीं तो घर में ही रहें, क्योंकि ये ठंड हाड़ कपा देने वाली है और जो कोहरा है उसकी धुंध से जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी कम है। यही है और यही वजह है कि जो लोग भी यहाँ पर आप देख रहे होंगे मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं वो पूरी तरीके से ऊनी कपड़ों से लैस है, यानी पूरी तैयारी के साथ ही वो घर से बाहर निकले हैं। तो कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि MEERUT ही नहीं, चाहे वो सहारनपुर हो, मुजफ्फरनगर हो, शामली हो, गाजियाबाद हो, नोएडा हो, ठंड का सितम जो है वो लगातार इन इलाकों में जारी है। देख सकते हैं कुछ लोग मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं, हम इनसे भी बात करेंगे। कितनी ठंड हो रही है और कितनी दिक्कत हो रही है आप लोगों को?
सुबह शाम तो काफ़ी दिक्कत हो रही है जी।
हम्म
उठने में और रात को भी कोहरा भी काफ़ी है। सुबह शाम सड़कों पर भीड़ भी कम है और बाकी दिन में तो थोड़ी नरमी है।
हम्म धूप निकल आती तो थोड़ी राहत मिल जाती,
हाँ थोड़ी राहत मिल जाती है धूप में। बाकी सुबह शाम में।
यानी धूप में तो थोड़ी राहत है, लेकिन अगर सुबह और शाम की बात करें तो कड़ाके की ठंड है। जो लोग मॉर्निंग वॉक करने निकल रहे हैं उन्हें भी काफी दिक्कत हो रही है। आपको अधिकांश युवा दिख रहे होंगे, क्योंकि जो बुजुर्ग हैं वो घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, जो बच्चे हैं वो घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, क्योंकि ठंड इतनी ज्यादा है। कहीं ऐसा ना हो कि वो सेहत बनाने के लिए घर से बाहर तो निकले, लेकिन कड़ाके की ठंड से वो बीमार ना हो जाए। MEERUT से बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।